हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। My name is Shifat Ahmed, आपकी बायोलॉजी मेंटर। तो इससे पहले वाले क्लास में हमने पढ़ा था कि सेल किसे कहते हैं, सेल वॉल किसे कहते हैं और सेल का डिस्कवरी कैसे हुआ था। तो इससे पहले वाला क्लास अगर आप नहीं देखे हैं तो मेक श्योर आप पहले वो वाला क्लास देखें, फिर ये वाले क्लास में आए, तो आपको अच्छे से सारे कॉन्सेप्ट समझ आएंगे, ठीक है। तो आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। आज सबसे पहले जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है cell membrane, जिसको हम लोग प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोल सकते हैं, ठीक है। Cell membrane जानने से पहले ना आपको पता होना चाहिए कि प्रोटोप्लाज्म किसको बोलते हैं। प्रोटोप्लाज्म किसको बोलते हैं? प्रोटोप्लाज्म एक्चुअली एक सेल है, तो सेल के अंदर न्यूक्लियस जो कि ब्रेन ऑफ अ सेल होता है, प्लस उसके अंदर जो cytoplasm जिसमें सारे ऑर्गेनल लाई करते हैं, वो दोनों के कॉम्बिनेशन को हम लोग प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, ठीक है। ये वर्ड अपने माइंड में रख लीजिए, फिर आगे हम इसका डिटेल में अच्छे से बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले डेफिनेशन देखते हैं कि cell membrane किसको बोलते हैं। Thin, flexible, semi permeable living membrane that surround the protoplasm of a cell is called cell membrane, ठीक है। अब देखिए अच्छे से बताते हैं। अब क्या हुआ था ना कि सेल वॉल हमने पढ़ लिया था। सेल वॉल में ये डेफिनेशन था कि सेल वॉल जो होता है सबसे पहले तो वो लिविंग नहीं होता है, और cell membrane जो होता है ये लिविंग होता है। क्यों? क्योंकि ये प्लांट और एनिमल दोनों में, अ, लाई करता है, और बस जो सेल वॉल था वो बस प्लांट में लाई करता है, वो सबसे आउटर मेम्ब्रेन होता है, ठीक है। और यहाँ पे जो cell membrane है बस एनिमल में तो लाई करता ही करता है और प्लांट में भी लाई करता है। प्लांट में देखें तो प्लांट में cell membrane जो है वो सा-, अ, प्रोटोप्लाज्म, अगर इसको हम लोग प्रोटोप्लाज्म मान लें, फिर उसके बाद cell membrane आता है, फिर उसके बाद आ गया सेल वॉल। तो यहाँ पे ये डायग्राम से, बहुत रफ डायग्राम है, इससे क्या पता चला कि प्लांट सेल है अगर, तो वहाँ पे जो cell membrane है वो बीच में लाई कर रहा है प्रोटोप्लाज्म और सेल वॉल के। और वही अगर हम लोग एनिमल सेल के अंदर देखें तो एनिमल सेल के अंदर कोई भी सेल वॉल नहीं होता है, वहाँ पे आउटर मेम्ब्रेन को ही हम लोग बोल सकते हैं क्या ये सेल वॉल है। और दूसरी बात, अगर यहाँ पे हम छोटा सा सेल वॉल बनाएं, इसमें न्यूक्लियस है और ये cytoplasm है, ठीक है, इसको न्यूक्लियस मान लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो है ना, ये बहुत पतला होता है as compare to cell wall, और ये सेमी परमिएबल भी होता है, ये पूरा परमिएबल नहीं होता है, मतलब ये कोई कोई चीज़ को अंदर आने देगा, कोई कोई चीज़ को अंदर नहीं आने देगा। ये लिविंग भी है और ये प्रोटोप्लाज्म को सराउंड करके है, बीच में प्रोटोप्लाज्म है, पूरे प्रोटोप्लाज्म को एक जगह से सराउंड करके। और ये वाले स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, cell membrane. ओके, अब आया इसका स्ट्रक्चर देख ले। स्ट्रक्चर देखने के लिए मेरे पास एक डायग्राम है, क्योंकि इसका स्ट्रक्चर ना एक साइंटिस्ट नहीं, दो तीन साइंटिस्ट, बहुत सारे साइंटिस्ट आके बता रहे थे। जो सबसे पहले साइंटिस्ट थे उनका नाम था जे डी रॉबर्टसन, अ, रॉबर्टसन। जो पहले साइंटिस्ट थे उनका नाम था जे डी रॉबर्टसन। उन्होंने क्या बताया ना, उन्होंने माइक्रोस्कोप में देखा और बताया कि अगर हम cell membrane को लें, cell membrane को हम माइक्रोस्कोप के अंदर देखें तो वहाँ पर ऊपर में हम लोग बोल सकते हैं कि ऊपर में प्रोटीन है, बीच में पूरा लिपिड का लेयर है, फिर नीचे में भी प्रोटीन है, ठीक है। अब लिपिड बीच में है तो उन्होंने सीधा बता दिया कि सेल के अंदर कोई पानी नहीं जा सकता है, बीच में लिपिड है। तो बहुत सारे साइंटिस्ट लोग क्या बोले कि ऐसा तो नहीं होता है, सेल्स के अंदर तो बहुत सारी चीज़ पानी भी अंदर चले जाते हैं, तो ऐसा क्यों?
तो इनका जो थ्योरी था वो चला गया क्योंकि सेल के अंदर इनके थ्योरी के अकॉर्डिंग सेल के अंदर पानी नहीं जा सकता था। फिर उसके बाद अलग साइंटिस्ट है, बहुत सारा डिस्कवरी हुआ। तो वो जो साइंटिस्ट है अभी बहुत फेमस है, सिंगर एंड निकोलसन। इन्होंने बताया जो प्रोटीन है ना वो ऊपर में लाई नहीं कर रहा है, प्रोटीन cell membrane के अंदर ही लाई कर रहा है। वो प्रोटीन कुछ ऐसे प्रोटीन होते हैं जो कुछ कुछ मेम कुछ कुछ पानी को अंदर भी आने देते हैं, कोई कोई सेलेक्टिव मटेरियल को अंदर आने देते हैं और कोई कोई चीज़ को बाहर निकालने में भी हेल्प करते हैं, ठीक है। और जो cell membrane का मेम्ब्रेन है उसके पास पोलर हेड होता है। पोलर मतलब क्या? Water is a polar molecule, ये आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा। मतलब कि मतलब वाटर जो है ना cell membrane से आराम से पास हो सकता है, लेकिन बीच में तो लिपिड आ गया तो यहाँ पे तो लिपिड नहीं जा सकता है, तो cell membrane के अकॉर्डिंग नहीं जाएगा लिपिड पानी अंदर, लेकिन यहाँ पे जो प्रोटीन्स वगैरह है उससे पानी अंदर चला जाएगा, ठीक है। तो सिंगल और निकोलसन का थ्योरी एक्सेप्टेड हुआ और आज से ये वाले थ्योरी को हम लोग फ्लूइड मोज़ाइक मॉडल बोलते हैं। और इनके अकॉर्डिंग जो cell membrane है वो क्वासी फ्लूइड है, मतलब कि ना ही जो cell membrane है अच्छे से पूरा पानी है, ना ही अच्छे से पूरा सॉलिड है। बस ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो आपको दिखेगा कि बहुत इलास्टिक टाइप का, और इसमें से कुछ कुछ चीज़ अंदर आ सकते हैं, कोई कोई चीज़ बाहर नहीं जा सकती। तो होप सो आपको ये दोनों साइंटिस्ट का थ्योरी अच्छा लगा होगा। पहले वाला रिजेक्टेड हो गया क्योंकि ये सैंडविच की तरह था, दूसरा वाला अच्छे से रह गया, ठीक है। Cell membrane हो गया। अब हम लोग दूसरे पे आते हैं प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म क्या होता है? Protoplasm is a living structure of cell, क्योंकि इसमें cytoplasm और साथ ही साथ न्यूक्लियस आते हैं। न्यूक्लियस हम लोग आगे पढ़ेंगे, पहले हम लोग देखते हैं कि cytoplasm क्या होता है। cytoplasm के लिए हम आपको एक बैलून का एग्जांपल देना चाहते हैं। आप एक बैलून ले लो, होली में सबको क्या करते हैं ना कि बैलून के अंदर पानी भर देते हैं। वो पानी भर भरा हुआ बैलून को आप बोल सकते हैं कि ये सेल है, ठीक है। आप कंसीडर कर लो, उसके अंदर आप कुछ फर्रा वगैरह कुछ भी डाल लो, ठीक है। तो जो मेम जो आउटर वाला बैलून है उसको आप cell membrane के अकॉर्डिंग कंसीडर कर लो, फिर उसके बाद जो अंदर में पानी भरे है ना उसको cytoplasm की तरह मान लो। उसमें अगर आप कोई मटेरियल डाले, जैसे कि फर्रा डाले, कोई चॉकलेट्स वगैरह डाले, वो सारे के सारे cell organelles होते हैं, ठीक है। तो एक छोटा सा डायग्राम बना देते हैं कि अगर ये बैलून है, इसमें आप पूरा वाटर भर दिए हैं, कुछ कुछ इसमें आप मटीरियल्स डाल दिए, तो ये जो वाटर है उसको आप cytoplasm की तरह कंसीडर कर सकते हो। वो जो बैलून है उसको आप लोग cell membrane की तरह कंसीडर कर सकते हो, और बाकी सारे जो मटेरियल्स डाले हैं आप उसको सेल ऑर्गेनल की तरह कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। डेफिनेशन पे आते हैं। A thick semi transparent, thick मतलब ये पानी की तरह, तो पानी तो एकदम ट्रांसपेरेंट होता है ना, बहुत हल्का सा होता है, ये थोड़ा सा पानी के अकॉर्डिंग थोड़ा सा मोटा होता है, ठीक है। ये सेमी ट्रांसपेरेंट होता है, मतलब आपको पूरा एग्जैक्ट सीधा नहीं दिखेगा। अगर एक ग्लास रख देते तो ग्लास के अकॉर्डिंग क्या होता है कि अगर हम एक साइड बैठे तो दूसरे साइड वालों को बहुत अच्छे से दिखता है, लेकिन यहाँ पे आपको दिखेगा दूसरे साइड वाला, लेकिन बहुत ब्लरी टाइप में दिखेगा, इसलिए यहाँ पे सेमी ट्रांसपेरेंट लिखा है। ये इलास्टिक फ्लूइड है कंटेनिंग सस्पेंडेड पार्टिकल्स। यहाँ पे जितने भी पार्टिकल्स हैं वो फ्लोट नहीं करते रहते, चाहे उसमें माइटोकॉन्ड्रिया हो, अलग अलग सेल ऑर्गेनल हो, सब अपनी जगह पे बैठे होते हैं, कोई इधर उधर नहीं जाते, ठीक है।
और उसमें कुछ सीरीज़ ऑफ माइन्यूट ट्यूब्यूल्स होता है, ये हम आपको बताएंगे कौन-कौन से ट्यूब्यूल्स है सेल के अंदर, और कुछ कुछ फिलामेंट्स है, उसको हम लोग cytoplasm बोलते हैं, ठीक है। तो एग्जैक्ट cytoplasm क्या है नॉर्मल भाषा में, कि ये एक बैलून के अंदर जो पानी होता है वो है, ठीक है। आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब देखिए सेल के अंदर क्या-क्या ऑर्गेनल्स होते हैं, हम आपको अच्छे से बता देते हैं, ठीक है। अगर ये एक सेल है, सेल के आउटर में ये cell membrane है, ठीक है, सबसे आउटर लेयर ये cell membrane का है, ओके। और अंदर में ना देखिए सबसे पहले तो ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस आ गया, न्यूक्लियस के अंदर कुछ क्रोमैटिड्स है जो जेनेटिक मटेरियल को लाई करते हैं। फिर ये जो स्ट्रक्चर है ना ऐसा करके कुछ, उसको हम लोग ट्यूब्यूल्स बोलते हैं। फिर गोल्गी बॉडीज, कुछ वैक्यूल्स, ये सारे के सारे जो चीज़ आपको दिखाई दे रहे हैं यही, यही सबको हम लोग सेल ऑर्गेनल बोलते हैं। ये पूरा सेल हो गया। सेल में जो cytoplasm जो cell membrane की तरफ लाई करता है उसको हम लोग बोलते हैं एक्टोप्लाज्म। ये थोड़ा सा डेंस होता है, मतलब डेंस मतलब सबको पता है, मतलब थोड़ा सा टाइट टाइप का होता है। वही जो cytoplasm न्यूक्लियस के अराउंड लाई करता है इसको हम लोग एंडोप्लाज्म के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये उतना डेंस नहीं होता है एज़ कंपेयर टू एक्टोप्लाज्म। और बीच में जितने भी cytoplasm है, अ, पूरा सेल ऑर्गेनल को हटाकर उसको हम लोग हाइपोप्लाज्म बोलते हैं। तो आप हाइपोप्लाज्म को कह सकते हो कि हाइपोप्लाज्म क्या होता है। हाइपोप्लाज्म मतलब cytoplasm तो है ही, cytoplasm में से अगर आप सारे ऑर्गेनल्स हटा दो तो उसको हम लोग हाइपोप्लाज्म के नाम से जानेंगे, ठीक है। तो होप सो आपको ये वाला सेल cytoplasm बहुत अच्छे से समझ आएगा। हाइपोप्लाज्म, एक्टोप्लाज्म, एंडोप्लाज्म क्या होता है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आए, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप हमें बता देना। फंक्शन ऑफ cytoplasm, बिना फंक्शन पर ही आपको समझ में आ गया होगा कि cytoplasm का फंक्शन क्या है। सबसे पहला कि ये पूरे चीज़ को होल्ड करके रखा है, जितने भी सेल ऑर्गेनल है उसको होल्ड करके रखा है। और सेल के अंदर भी बहुत सारे मैकेनिज्म होते हैं, बहुत सारे रिएक्शंस होते हैं जिसकी वजह से सेल सांस लेता है। अगर आपका सेल सांस लेना बंद कर दे तो आप भी सांस लेना बंद कर जाओगे। तो cytoplasm ये एक ऐसा एरिया है जहाँ पे सारे के सारे के सारे रिएक्शंस होते हैं, चाहे वो रेस्पिरेशन हो, मेटाबॉलिज्म हो, जो आपको पता होगा रेस्पिरेशन मतलब सांस लेना, मेटाबॉलिज्म मतलब कुछ फूड पार्टिकल्स को तोड़ के एनर्जी लेना या फिर उसको जोड़ कर एनर्जी लॉस करना, उसको हम लोग मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। वो सारे के सारे जो रिएक्शन होते हैं वो सब cytoplasm में होते हैं। चलिए अब cytoplasm पता चल गया, cell membrane पता चल गया। अब देखते हैं कि cell membrane, cytoplasm के अंदर बहुत सारे cell organelles होते हैं। ऑर्गेनल्स मतलब जिसके वजह से सेल फंक्शनिंग है, अलग-अलग ऑर्गेनल अलग-अलग प्ले रोल कर रहे हैं। जैसे कि आप एक ह्यूमन हो, आपके पास आँख है, आपके पास हाथ है, आपके पास बाल है, आपके पास बहुत सारे चीज़ है, बहुत सारे ऑर्गेनल्स है। वो ऑर्गेनल्स क्या करते हैं, आपको एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं। वैसे ही सेल भी अगर एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में सर्वाइव कर रहे हैं तो उसके लिए भी बहुत सारे ऑर्गेनल ज़रूरी है। तो वो ऑर्गेनल्स को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। पहले डेफिनेशन देख ले। The tiny specialized subunit of a cell which remain embedded in a cytoplasm having specific physiological functions of a cell are called cytoplasmic organelles.
अब ऑर्गेनल्स है, कुछ कुछ ऑर्गेनल, अब जितने भी cytoplasm में जितने भी ऑर्गेनल्स होते हैं ना, उसमें भी मेम्ब्रेन लगा होता है। ऐसा नहीं कि ऐसे ही घूम रहा है, लेकिन कुछ कुछ ऐसे होते हैं जिसमें मेम्ब्रेन नहीं होता है, ठीक है। तो ये cell membrane है, सेल ऑर्गेनल है। सेल ऑर्गेनल दो टाइप के होते हैं। सबसे पहले तो जिसमें मेम्ब्रेन हो, मतलब ऐसे ऑर्गेनल जिसमें ऊपर से मेम्ब्रेन हो, और कुछ ऐसे ऑर्गेनल होते हैं जिसमें मेम्ब्रेन नहीं होता है। तो इसको याद करने का ना एक बहुत अच्छा सा ट्रिक है। आपको बस क्या याद करना है कि वो ऑर्गेनल जिसमें मेम्ब्रेन नहीं होता है और जिसमें डबल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है। और बाकी सारे ऑर्गेनल जो होंगे वो सिंगल मेम्ब्रेन के होंगे। तो विदाउट मेम्ब्रेन में देख ले, सबसे पहले आते हैं वो राइबोसोम्स। अभी हम सबके बारे में अच्छे अच्छे से बताएंगे ना, फिर उसके बाद आपको पता चल जाएगा, बिना आपको याद किए ही समझ आ जाएगा कि हाँ ये डबल मेम्ब्रेन है, ये सिंगल मेम्ब्रेन है या फिर ये विदाउट मेम्ब्रेन है, ओके। और, अ, विदाउट मेम्ब्रेन में सेंट्रोसोम्स, न्यूक्लियोलस और डबल मेम्ब्रेन में माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, बस ये दो आते हैं। अब बाकी जितने भी ऑर्गेनल का नाम आपने सुना है या फिर सुनोगे वो सारे के सारे सिंगल मेम्ब्रेन में आते हैं, ठीक है। तो आज के क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। इसमें हमने cell membrane और साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल अच्छे से पढ़ा। होप्स आपको हर कुछ समझ आया होगा। अगर कुछ समझ ना आया हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आपको वहाँ पे अपना सोल्यूशन दे दूँगी। तब तक पढ़ते रहिए। Thank you.